इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि घर बैठे आप अपना passport कैसे बना सकते हैं। इसमें आप बगैर किसी एजेंट के मिले आप अपना घर बैठे passport बना सकते हैं। बहुत ही सरल प्रक्रिया हमने बताई, एक एक चीज़ पर हमने आपको जो टॉपिक है वो कवर किए हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। इसमें जो हमारे passport बनते हैं वो दो तरीके के passport होते हैं, एक ECR होता है, एक नॉन ECR होता है। दोनों passport विदेश यात्रा के लिए मान्य होते हैं। ऐसा नहीं है कि जो आपका ECR passport होगा वो जो है आपका मान्य नहीं होगा। नॉन ECR और ECR passport दोनों विदेश यात्रा के लिए मान्य होते हैं। इसको आपको कैसे APPLY करना, इनमें कौन-कौन से दस्तावेज लगने, पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। नॉन ECR को आपको देना होता है मार्कशीट होनी चाहिए हाई स्कूल से, कम से कम हाई स्कूल की आपके पास मार्कशीट होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए और इसके अलावा आपके पास बैंक पासबुक होना चाहिए। इन तीन डॉक्यूमेंट्स के साथ हमारा अनुभव अच्छा रहा। इसके अतिरिक्त और सारे डॉक्यूमेंट्स लगते हैं जो आप passport की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके डॉक्यूमेंट्स चेक कर सकते हैं। जो हमारा ECR होता है उसमें आपको आधार देना होता है और बैंक पासबुक देना होता है। ECR के लिए भी हमारा ये अनुभव सही रहा है, आधार और बैंक पासबुक का। इसके अलावा भी इसमें अन्य दस्तावेज भी लगते हैं, लेकिन आप ये दस्तावेज दो लगाएंगे तो जब आप passport ऑफिस में जाते हैं तो वहां पर आपका वेरिफिकेशन आसानी के साथ हो जाता है और सात या दस दिन के या तीन दिन के अंदर में आपका passport बन के आपके घर आ जाता है। ये, ये काम आपको कैसे करना है जिसकी जानकारी हम आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे चल के देंगे, जिस, जिसमें हम पूरी प्रक्रिया आपको बताएंगे।
तो सबसे पहले आपको आ जाना है गूगल क्रोम पर और टाइप करना है passport. तो जैसे आप passport डालेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के सामने आ जाएगा। तो हमारे पास जो सबसे पहली लिंक है यहीं पर हमको क्लिक कर देना है, इस वाली लिंक पर हमको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेस लेता है थोड़ा खुलने में। तो जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन खुल के सामने आएगी, पॉपअप विंडो आएगी, इसको आप क्लोज कर देना। यहाँ पर लिखा हो न्यू यूज़र रजिस्ट्रेशन। तो पहले आपको यहाँ पर एक यूज़र नेम बनाना होता है, यूज़र नेम एंड पासवर्ड बनाना होता है, उसके बाद हम कर पाते हैं। तो यहाँ पर हमारा user name and password create करने के लिए एक, तो जैसे आप यहाँ पर आएंगे आपसे पूछ रहा है कि CPV दिल्ली है या फिर passport ऑफिस है। अगर आप दिल्ली से आते हैं तो आपको यहाँ पर टिक करना है, अन्यथा यहाँ पर आपको टिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको अपना राज्य का चयन करना है, सॉरी राज्य का नहीं, आपको जो भी आपका नज़दीकी passport ऑफिस है उसका चयन करना है। तो हमारा नज़दीकी passport ऑफिस लखनऊ है, तो यहाँ पर हमको टिक चयन कर लेना है। फिर इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछ रहा है, आपको यहाँ पर अपना नेम डालना है।
सरनेम आपको यहाँ पर नहीं डालना, फिर आपको यहाँ पर अपनी जन्मतिथि का चयन करना है और फिर यहाँ पर आपको अपनी मेल आईडी डालनी है। फिर यहाँ पर पूछ रहा है do you want to login ID to be same email ID, तो आपको यहाँ पर इसको टिक कर देना है। यहाँ पर आप टिक करेंगे तो जो मेल आईडी होगी यहाँ पर आ जाएगी, ये आपकी लॉगिन आईडी हो जाएगी। फिर इसके बाद ये लॉगिन आईडी ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगी। फिर आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। पासवर्ड आपको इस फॉर्मेट में क्रिएट करना है। इसे किसी का नाम रवि कुमार है तो आर बड़ा बनाना, फिर ए वी आई रवि होगा, one two three at the rate, इस तरीके से आपको पासवर्ड बनाना है। यहाँ पर आपको कंफर्म पासवर्ड कर देना है। फिर यहाँ पर आपको हिंट क्वेश्चन आप जो भी यहाँ पर चाहें तो कर सकते हैं। बर्थ सिटी, आप यहाँ पर अपनी सिटी या गांव का नाम डाल देंगे, इससे कोई यहाँ पर इसका कोई इशू नहीं रहता है। यहाँ पर कैप्चा कोड डालने के बाद आपको रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं सारी डिटेल हमने फिल कर ली। फिर यहाँ से हमको इसको रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर रजिस्टर पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर बताया जा रहा है कि एक आपकी मेल आईडी पर एक लिंक भेजा गया है, उसको वेरीफाई करना है। तो हम अभी मेल आईडी खोल के लिंक को वेरीफाई कर रहे हैं। तो आप अपनी मेल जैसे खोलेंगे आपके सामने इस तरह का एक लिंक आएगा, इस लिंक को आपको वेरीफाई कर देना है। ये हमारा अभी अकाउंट बनना है जो जहाँ से हम अभी passport अपना ऑनलाइन करेंगे। थोड़ा इसमें टाइम लगता है, लंबी प्रक्रिया, थोड़ा वीडियो भी लेंथी हो जाएगी। इसमें स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी ताकि आपको कोई भी दिक्कत का सामना ना करना पड़े और इसके अलावा आपको कोई दूसरी वीडियो देखनी ना पड़े। तो हमको यहाँ पर वही वाली ईमेल आईडी डाल के फिर यहाँ से हमको सबमिट कर देना है। यहाँ पर लिखा है your account has been activated successfully. फिर हमको यहाँ से इसको लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद आपको मेल आईडी, वही अपनी वाली मेल आईडी यहाँ पर डालनी है। फिर उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर लॉगिन करने के लिए आपकी जो मेल आईडी उस पर डालने के बाद आपको यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जो हमने पासवर्ड बनाया था वो पासवर्ड डालना, फिर यहाँ पर हमको कैप्चा कोड डालने के बाद हमको लॉगिन कर देना। फिर आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस खुल के आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है apply for fresh passport. तो हम पहली बार passport online करने के लिए जा रहे हैं तो हमको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमारे पास जो ये दूसरी वाली लिंक है यहाँ पर हमको क्लिक करना है। Click here to download soft copy, sorry यहाँ पर हमको नहीं क्लिक करना है। हमारी जो पहली वाली है लिंक, ये एक नंबर वाली, यहाँ पर हमको क्लिक करना है इस वाली लिंक पर। इस वाली लिंक पर क्लिक करेंगे, फिर आगे का प्रोसेस हम अभी बढ़ाएंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने ये आ जाएगा स्टेट चयन करने का। स्टेट चयन करने के बाद हमको ज़िला अपना चयन कर लेना है। तो रिडायरेक्ट होगा तो आपको यहाँ पर पहली बार कर रहे हैं तो फिरस, नॉर्मल और छत्तीस पेज। तो ज़्यादातर जो हम लोग ऑनलाइन करते हैं तो इसी कैटेगरी में ऑनलाइन होते हैं, ये हर जगह मान्य होते हैं। passport ये साठ पेज वाला कोई काम नहीं रहता, पैसा ज़्यादा होता, तत्काल जिनको जल्दी बना तो यहाँ पर तत्काल क्लिक करना होता। तो हम पहली बार बना रहे हैं, हमको कोई जल्दी भी नहीं है, तो हमको ये तीनों ऑप्शन पर चयन करने के बाद हमको नेक्स्ट कर देना है।
नेक्स्ट करने के बाद हमको यहाँ पर सबसे पहले अपना डालना होता है नेम, जिस जिस भाई का passport बनना है यहाँ पर नेम डालना है। फिर मेल है तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। यहाँ पर आपको दोनों में नो नो करना है, यहाँ पर नो कर देना और यहाँ पर भी हमको नो रहने देना। यहाँ पर हमको जन्मतिथि जन्मतिथि का चयन करना है। जन्मतिथि का चयन करने के बाद हमको यहाँ पर अपना गांव या शहर का नाम डालना है। फिर इसके बाद हमको यहाँ पर स्टेट का चयन कर लेना है दोबारा से। स्टेट का चयन करने के बाद हमको डिस्ट्रिक्ट डालना है। मटेरियल स्टेटस, अगर शादी हुई है तो मैरिड करना है, अन्यथा सिंगल है तो सिंगल पर हमको क्लिक करना है। सिंगल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर पैन कार्ड ऑप्शनल है, अगर पैन कार्ड है तभी आपको यहाँ पर देना है। वोटर आईडी ऑप्शनल है। और फिर यहाँ पर एम्प्लॉय टाइप जो है, एम्प्लॉय टाइप जो भी हो, स्टूडेंट है, प्राइवेट है, कुछ भी है, आप अदर है तो अदर भी कर सकते हैं। तो सेल्फ एम्प्लॉयड है तो सेल्फ एम्प्लॉयड ही रहने देना है, यहाँ पर कर देना है। तो यहाँ पर आपके पेरेंट्स अगर गवर्नमेंट ऑफिसर या गवर्नमेंट कर्मचारी हैं तो आपको यहाँ पर यस करना है, वरना यहाँ पर आपको नो क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर मसला जैसे सात से नीचे अगर कोई पास है तो उनका passport बनता है ECR। अगर हमारे पास टेंथ अबव है तो ये ऑटोमेटिक सारा प्रोसेस हो जाता है। टेंथ के ऊपर है तो हमारा passport बनता है नॉन ECR। तो हमारा टेंथ वाला है तो नॉन ECR हुआ। यहाँ पर इमिग्रेशन चेक रिक्वायर्ड की ज़रूरत नहीं होती है, बस ECR और नॉन ECR में बस यहीं पर जो फ़र्क होता है। तो अगर कोई अनपढ़ है तो यहाँ पर सेवेंथ पास आर लेस कर देना है। अगर पढ़ा लिखा है, हाई स्कूल के ऊपर पढ़ा, तो यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको ये ऑटोमेटिक अभी यहाँ पर ले लेगा, ये सारी डिटेल ऊपर जब फिल होंगी तो ऑटोमेटिक ले लेगा। यहाँ पर नो येस आपको कुछ नहीं करना, ये ऑटो लेगा यहाँ पर। फिर यहाँ पर आधार नंबर डालना मैंडेटरी होता है, यहाँ पर आधार नंबर डालना मैंडेटरी होता है। यहाँ पर आधार नंबर डाल के और फिर ये आपको यहाँ पर एग्री करके फिर हम सेव करेंगे। सेव करने के बाद दोबारा फिर यहाँ पर यस करेंगे, फिर नेक्स्ट कर देंगे हम। तो सारी डिटेल अभी हम फिल कर लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर हमने डिटेल ऊपर फिल कर दी तो ये ऑटो लेना शुरू कर दिया है। तो यहाँ पर सेवेंथ आर पास लेस किया है तो यहाँ नो कर रहा है, यहाँ पर टेंथ पास किया तो यस कर रहा है। तो हमारा यहाँ पर यस रहेगा, नॉन ECR रहेगा। फिर हमारा दूसरा वाला पेज जो ओपन होके आता है, यहाँ पर हमको फादर का नेम डाला होता है जो हमारे आधार कार्ड में या हमारे दस्तावेज़ में। यहाँ पर अपनी मदर का नाम डालना, माता जी का यहाँ पर नाम डालना है। फिर दो चीज़ें डालनी है। अगर आपकी शादी हो गई होगी तो यहाँ पर एक सपोज़ का ऑप्शन बढ़ जाएगा, वहाँ पर हस्बैंड या वाइफ का नाम डाला जाता है। तो इसके बाद हमको यहाँ पर सेव करना है। एक बार सेव करने के बाद हमको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है।
यहाँ पर हमको अपना पता डालना होता है, जो हमारा दूसरा तीसरा पेज है, तो यहाँ पर हमको पता डालना, अगर आपका वार्ड वगैरह जो भी हो यहाँ पर फुल पता आपको यहाँ पर डालना है। विलेज करके डाल सकते हैं, टाउन एंड पोस्ट, ऐसे इस तरह से आपको यहाँ पर लिखना है। फिर यहाँ पर आपको अपने विलेज और सिटी का नाम लिखना है जो भी आपका हो। फिर यहाँ पर आपको पुलिस स्टेशन का चयन करना है। पुलिस स्टेशन का चयन करने के बाद आपको यहाँ पर पिन कोड डालना है। पिन कोड डालने के बाद आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर आप बहुत सावधानी पूर्वक डालिए, इसमें गलत ना हो। आप यहाँ पर मेल आईडी कोई भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका एड्रेस ऊपर वाला address is a permanent address is available, यहाँ पर यस करेंगे और फिर लिख रहा है is a permanent address same present, तो यहाँ पर फिर आपको यस कर देना है। ऊपर वाला एड्रेस भरने के बाद आपको दोनों में यस कर देना है। अगर आप जहाँ पर रह रहे हैं परमानेंट एड्रेस सेम नहीं है तो यहाँ पर आप नो क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर दूसरा जो आपका जहाँ पर रह रहे हैं वो पता यहाँ पर डाल देंगे। फिलहाल इसकी ज़रूरत हमें कोई नहीं पड़ती है। हमारा जो पुलिस स्टेशन होता है वहीं पर हमारा वेरिफिकेशन होता है, तो आपको दूसरा पता नहीं डालना, जो आपके दस्तावेज पर और जो आप जहाँ पर आपका पुलिस स्टेशन है वहीं का यहाँ पर आपको पता डालना है। ये ज़्यादा आसानी यहाँ पर रहती है। फिर इसके इसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर आपको एक इमरजेंसी नंबर देना होता है। यहाँ पर आपको नाम डालना है किसी अपने फादर का या अपने बड़े भाई का या ऐसे परिवार के ऐसे ज़िम्मेदार आदमी का नंबर यहाँ पर सॉरी यहाँ पर नाम डालना है। नाम डालने के बाद आपको यहाँ पर एड्रेस लिखा हो तो सिर्फ यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम आपको डाल देना है। यहाँ पर नाम डालने के बाद इसे किसी का नाम रवि किशन है तो यहाँ रवि किशन इतनी दूर में ही फिर यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल देना। फिर यहाँ पर उसी का मोबाइल नंबर डाल देना। मेल आईडी ऑप्शनल में इसको आपको डालना हो तो डाल लो, वरना कोई ज़रूरत नहीं है। टेलीफोन नंबर भी यहाँ पर ऑप्शनल है, सिर्फ मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना होता है। उसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर हम नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर पूछ रहा है कि क्या इससे पहले आपने कभी passport apply sorry have you hold any identity certificate, तो आपको यहाँ पर नो रहने देना है। फिर यहाँ पर पूछ रहा है कि detail previous current diplomatic officer, तो यहाँ पर डिटेल नॉट अवेलेबल पर आपको क्लिक करना है। फिर ये पूछ रहा है वो applied passport but not issue, तो यहाँ पर आपको नो रहने देना है। यहाँ ऊपर वाले में नो, यहाँ पर डिटेल नॉट अवेलेबल वाले पर, फिर नीचे वाले में नो पर क्लिक करके आपको सेव करना है। सेव करने के बाद इसी तरीके से जैसे हम करते आ रहे हैं, फिर यहाँ से हमको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर ये पेज ओपन होके आ जाता है। इसमें सब सारा कुछ आपको नो नो पर क्लिक कर देना है, सब कुछ नो नो रहने देना है। यहाँ पर ये भी नो, ये भी नो, ये भी, ये भी, ये और ये और ये। नो करने के बाद हमको यहाँ से सेव कर देना है। सेव पर क्लिक करने के बाद उसी तरीके से हमको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद सारी डिटेल जो होगी हमारी इस तरह की ओपन होके आ जाएगी। फिर यहाँ से हमको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
यहाँ पर आपको लगा देना है आधार, यहाँ पर आपको बैंक पासबुक। बैंक पासबुक लगाने के बाद यहाँ पर नो आपको कर देना। इसमें दो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर हम लगाएंगे, आधार और बैंक पासबुक। इससे ज़्यादा आसानी रहती है। हमारा अनुभव इन दोनों डॉक्यूमेंट्स के साथ अच्छा रहा है, कभी जो है passport रुका नहीं हो, जैसे ऑफिस में गया है बंदा उसका काम हो गया है। फिर यहाँ पर आपको एग्री करना है, यहाँ पर आपको अपने स्थान का नाम डाल देना है, अपने ज़िले का। डालने के बाद आपको सेव डिटेल करनी है। डिटेल करने के बाद आपको यहाँ से सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके सामने पेमेंट करने का एक पेज आ जाएगा। यहाँ से आपको पेमेंट करना होता है। तो यहाँ पर पेमेंट करने के लिए आपको यहाँ पर online payment, credit card, debit card, internet, UPI से आप कर सकते हैं। तो ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होता है। यहाँ पर नेक्स्ट पे जैसे हम क्लिक करेंगे हमारे सामने जो भी जहाँ का भी आप अपॉइंटमेंट लेना है तो यहाँ पर आप अपना जो नज़दीकी passport ऑफिस है वहाँ पर आप इसका चयन करके यहाँ पर कैप्चा कोड डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डेट जो भी आपको लेनी है, ये ग्रीन वाली है, ये डेटें ओपन रहती, इनमें ही आपको चयन कर लेना है। जो भी आपको डेट लेनी है यहाँ पर आप उसको चयन, यहाँ डेट चयन करने के बाद आपको यहाँ पर पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। पे एंड बुक अपॉइंटमेंट पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर अपॉइंटमेंट पे जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने ये पेज आ जाएंगे सारे, इसमें दिए हुए हैं तरीके, जिस जिस जो आपके पास चीज़ हो वहाँ से कर सकते हैं। Net banking, credit card, debit card जो भी हो। तो यहाँ पर आप अगर फ़ोनपे गूगल पे चला रहे हैं तो यहाँ यूपीआई से भी कर सकते हैं। यहाँ पर क्यूआर कोड है और यूपीआई, यूपीआई यहाँ पर यूपीआई एड्रेस डाल के आप कर सकते हैं। क्यूआर कोड कर लीजिए, ज़्यादा आसानी यहाँ पर रहने वाली है। तो यहाँ पर आप कंफर्म कर देंगे, आपके सामने बार कोड ओपन होके आ जाएगा और इसको स्कैन कर, यहाँ पर हमने बार कोड स्कैन कर लिया। यहाँ पर आपको पेज पे रुकना है, आपको रीडायरेक्ट, ये अपने ऑटोमेटिक ये पेज रीडायरेक्ट करेगा। यहाँ पर आपको कोई भी की प्रेस नहीं करनी है, ये सारा यहाँ पर पेमेंट वाला जो ऑप्शन है ऑटोमेटिक यहाँ पर लेगा। तो थोड़ा आपको यहाँ पर धैर्य बना के रखना होता है। ये पेज ऑटोमेटिक रीडायरेक्ट हो गया है, यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर एक और रिमाइंडर इन्फॉर्मेशन फॉर्म, यहाँ पर भी थोड़ा टाइम लगेगा, थोड़ा सक्सेस हो गया पेमेंट, लेकिन ये भी अभी रिडायरेक्ट होगा। आपको भी यहाँ पर कोई भी की जो है प्रेस नहीं करनी है। तो यहाँ पर आ जाएंगे, ये यहाँ पर जो है लॉग आउट हो जाता है ऑटोमेटिक। फिर आपको एग्जिटिंग करके यहाँ पर अपनी मेल आईडी डालने के बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन करना है। जो पासवर्ड आपने बनाया था यहाँ पर पासवर्ड डालने के बाद आप इसको लॉगिन कर लेंगे।
सॉरी, कैप्चा कोड गलत है तो दोबारा से हम इसको कर लेते हैं। ये हमारा यहाँ पर लॉगिन हो गया। फिर आपको ये कट जाएगा तो यहाँ यहाँ पर व्यू सबमिट अपील पर क्लिक करना है, व्यू सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म। तो यहाँ पर आपको पहले वाले पे क्लिक कर देना। तो ये डिटेल हमारी यहाँ पर आ चुकी है। फिर इसको यहाँ से ऐसे करेंगे। फिर हमारा पेमेंट यहाँ पर फेल हो चुका है तो पेमेंट पर यहाँ क्लिक करेंगे और ट्रैक स्टेटस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर पेमेंट को वेरीफाई करेंगे तो हमारा पेमेंट यहाँ पर सक्सेस हो गया है। फिर हमको यहाँ पर होम पेज पर आ जाना है, फिर यहाँ पर क्लिक कर देना है, ऐसे करना है। फिर अपॉइंटमेंट पर दोबारा से अपॉइंटमेंट यहाँ पर लेना होगा हमको, वही वाली डेट में। यहाँ पर दोबारा से वही वाली डेट आपको चेंज करके बुक अपॉइंटमेंट पर क्लिक कर देना। हमारा अपॉइंटमेंट हो गया। फिर आपको ये वाली प्रिंट आपको रिसिप्ट करके ये वाली <clears throat> ये वाली जो है रिसिप्ट आपको यहाँ पर प्रिंट कर लेना है। तो यहाँ पर सारी डिटेल लिख के आ गई है सामने आपके। फिर आपको ये वाला प्रिंट आउट निकाल के आपको जो है अपनी मार्कशीट, बैंक का बैंक पासबुक और आधार आपको इस तरह से वेरीफाई करके ले जाना है। जो सिग्नेचर वेरीफाई होती है उसको इस तरह से ले जाना होता है। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको ज़रूर पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। कोई भी क्वेरी है तो आप comment बॉक्स में comment करके पूछ सकते हैं। तब तक इजाज़त, जय हिंद, जय भारत।